हेलो Aquarius, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जनवरी 2021 की लव टैरो रीडिंग। सबसे पहले Aquarius, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज विजिट कर सकते हैं। और चलिए जी Aquarius, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स होते हैं। फर्स्ट सेट में हम देखते हैं कि आपकी क्या एनर्जीज़ हैं, सेकंड सेट में हम देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं और थर्ड सेट में हम देखते हैं कि फाइनली जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और एक चीज़ बहुत ही क्लियरली आपकी रीडिंग में मुझे दिख रही है कि जनवरी मंथ में किसी तरीके का बोर्डम, किसी तरीके की मोनोटनी रह सकती है, स्पेशली आपकी लव लाइफ से रिलेटेड, और या आपकी एनर्जीज में मुझे दिख रहा है। देखिए, सबसे पहला कार्ड यहाँ पे किंग ऑफ कप्स एंड नीचे सुपरफिशियलिटी है, और ये कार्ड्स मुझे कहते हैं कि आपके मन में एक प्यार है, एक मोहब्बत है अपने Partner के लिए, लेकिन कहीं डीपर लेवल पे आपको लग रहा है कि चीज़ें बहुत ही सुपरफिशियल हो गई हैं। कुछ चीज़ें हो सकता है कि आप कर रहे हैं इस Relationship में क्योंकि आपको करनी है, क्योंकि you know एक रूटीन है और आपके Partner भी रूटीन की ही वजह से कर रहे हैं। कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, पैशन मिसिंग दिख रहा है। दो अगेन मैं कहूँगी कि आपके मन में एक प्यार, मोहब्बत, लव आपके Partner के लिए मुझे दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे four of cups and limitation के कार्ड्स हैं। Four of cups again boredom, monotony की बात करता है, और कहीं लिमिटेशन मुझे कहता है कि किसी तरीके की रिस्ट्रिक्शंस, किसी तरीके की you know again मैं कहूँगी लिमिटेशंस आप जनवरी मंथ में महसूस कर सकते हैं। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए अपने ही माइंड के कुछ थॉट्स हैं जो किसी चीज़ के लिए रोक रहे हैं आपको इस Relationship में आगे बढ़ने के लिए, और कुछ लोगों के लिए एक्सटर्नल सिचुएशंस हो सकती हैं, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट हो सकता है जो किसी लेवल पे अगेन आपको लिमिट कर रहा है आगे बढ़ने के लिए, और इसी वजह से कहीं आप इमोशनली लो भी फील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ Aquarius को ऐसे लग सकता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ थी पीछे जो आपने अवेल नहीं करी और इसलिए कहीं आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, या मैं कहूँगी आप थोड़ा सा लो फील करते हुए दिख रहे हैं। अगेन एक मोनोटनी, एक बोर्डम मुझे दिख रहा है। And by the end of January, या हो सकता है जनवरी मंथ में बहुत सारे लोगों के लिए यहाँ पे awareness and seven of cups reverse के भी कार्ड्स हैं। तो अवेयरनेस का कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है पीछे you know कुछ टाइम से चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं इस Relationship में, या हो सकता है जनवरी में भी जैसे आप चाहते हैं वैसे चीज़ें नहीं चल रही हैं और कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स आप दोनों के बीच में हुई हैं, जिनको कैसे आप ठीक करें उन पे फोकस रह सकता है जनवरी मंथ में या जनवरी एंड में। और उसी के ही रिगार्डिंग हो सकता है आप बहुत सोच रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा आप कैसे डील करें, कैसे अपने Partner को अप्रोच करें, कैसे उनको कन्विंस करें। और कहीं बहुत सारे लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि आप सोच तो बहुत रहे हैं कि इस चीज़ को आपको ठीक करना है, इस चीज़ को आपको बेटर करना है। कुछ लोगों के लिए मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं या कोई भी और चीज़ हो सकती है जो इस Relationship में गड़बड़ चल रही है, ठीक नहीं चल रही है, उसको अगेन मैं कहूँगी ठीक करना चाह रहे हैं, लेकिन उसके लिए कोई कॉन्क्रीट स्टेप्स या कॉन्क्रीट मेजर्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं आप जनवरी मंथ में। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है थ्री ऑफ कप्स और इसके नीचे हमारे पास है टू बी इन लव। तो बहुत सारे Aquarius के लिए मुझे दिख रहा है कि उनके Partner हो सकता है अपने फ्रेंड्स या you know अपने क्लोज वंस के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ग्रुप में हो सकता है किसी एक्टिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हों, पार्टिसिपेट कर रहे हों, या हो सकता है कि उनके लाइफ में कोई इवेंट है, कोई हैप्पी इवेंट है, कोई गेट टुगेदर है, कोई रीयूनियन है, कोई सेलिब्रेशन है, ये कुछ के लिए हो सकता है। नहीं तो इन जनरल अगेन मैं कहूँगी Aquarius की जनवरी स्टार्टिंग में आपके Partner की घर में या उनके ऑफिस में या उनके फ्रेंड सर्कल में कोई सेलिब्रेशन हो सकती है, कोई गेट टुगेदर हो सकता है, या वो ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने लव्ड वंस के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, ज़्यादा you know किसी से मिल रहे हैं। और कुछ Aquarius के लिए मुझे दिख रहा है कि थर्ड पार्टी भी हो सकता है। Aquarius जहाँ पे आपके Partner आपके अलावा किसी और से भी मिल रहे हैं, किसी और से भी बातचीत कर रहे हैं और कहीं इसी से रिलेटेड हो सकता है, नहीं तो अदरवाइज़ एक हैप्पीनेस भी किसी लेवल पे उनके लिए मुझे दिख रही है और ये मिड ऑफ जनवरी तक मुझे ज़्यादा दिख रही है। यहाँ पे टेन ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, नहीं तो हो सकता है अपनी फैमिली पे वो बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, फैमिली की इंटरफेरेंस है। और यहाँ पे देखिए इनर गाइड का कार्ड मुझे कह रहा है कि बहुत ही कुछ चीज़ों को लेके कॉन्शियस हो रहे हैं, कॉशियस हो रहे हैं, बहुत इम्पल्सिव नहीं होना चाहते, जल्दबाजी नहीं करना चाहते। या हो सकता है कुछ Aquarius के Partner अपनी फैमिली की वजह से थोड़ा सा you know बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोच रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। अगेन मैं बोलूँगी कि बैक स्टेप ले रहे हैं, पॉज कर रहे हैं और जो उनकी इनर इंट्यूशन कहती है, इनर you know voice कहती है, उसको ही फॉलो कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए by the end of January यहाँ पे nine of swords and the wayfarer के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स मुझे कहते हैं कि एक अकेलापन वो महसूस कर सकते हैं जनवरी एंड में, या हो सकता है कि इन सब खुशियों के बावजूद, इन सब लोगों के अपने पास होते हुए भी, क्योंकि देखिए मुझे दिख रहा है कि आपके Partner जनवरी मंथ में काफ़ी सारे लोगों से सराउंडेड हैं। ये कोई भी हो सकते हैं, उनके फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं, उनके फ्रेंड्स हो सकते हैं, या अगेन कोई भी हो सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, किसी चीज़ की फ़िक्र है उनको, या हो सकता है कि इन सब अच्छी चीज़ों के होने के बावजूद भी एक नेगेटिविटी या एक नेगेटिव थॉट पैटर्न कुछ Aquarius के Partner का चल रहा है। नहीं तो इन जनरल जनवरी एंड में किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, इतना ज़्यादा कि हो सकता है कि रात को भी उनको अच्छे से नींद नहीं आ रही हो। और अगेन देखिए बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, और अगेन मैं कहूँगी या तो अकेले रहना चाहते हैं या एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जनवरी मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स और इसके नीचे है फियर ऑफ लव। तो हो सकता है Aquarius आप दोनों या आप, क्योंकि आपके लिए ये रीडिंग है, कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई चॉइस करना चाहते हैं, या हो सकता है आप दोनों, अगेन मैं कहूँगी, या आप दोनों में से कोई एक, और आपके लिए ज़्यादा दिख रहा है कि आप अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पा सकते हैं जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा कि आप क्या करें, इस Relationship में आगे बढ़ते रहें या यू टर्न ले लें या कोई डिफरेंट डायरेक्शन ले लें। और डीपर लेवल के लिए देखिए यहाँ पे फियर ऑफ लव का कार्ड मुझे कह रहा है कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं, कुछ फियर हैं जो आपको ये डिसीजन लेने से रोक रहे हैं, या एक चॉइस करना इतना आसान नहीं है आपके लिए, कहीं you know एक डिफ़िकल्ट हो रहा है आपके लिए चॉइस या डिसीजन लेना। और देखिए आपके कार्ड्स में भी यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड किसी डिसीजन, किसी चॉइस की बात कर रहा था, और हमने देखा भी था कि आप किसी चीज़ को ठीक करना चाहते हैं लेकिन कॉन्क्रीट स्टेप्स नहीं ले रहे हैं उसको ठीक करने के लिए। और कहीं जनवरी मंथ की एनर्जीज भी वही चीज़ कंफर्म कर रही हैं। और यहाँ पे five of swords reverse and waiting के कार्ड्स मुझे कह रहे हैं आपको ऐसा लग सकता है कि भाई एक्सटर्नल माहौल ठीक नहीं है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट ठीक नहीं है, तो अभी कुछ टाइम और वेट करना चाहिए आगे बढ़ने से पहले, डिसीजन लेने से पहले, चॉइस करने से पहले। और कहीं बहुत सारे Aquarius के लिए मुझे दिख रहा है कि आपको ऐसा लग रहा है कि जो भी इस लव लाइफ में हो रहा है कहीं वो ठीक नहीं हो रहा है, कहीं आपके साथ अनफेयर हो रहा है, आप जो डिज़र्व करते थे वो नहीं you know आपको मिल रहा है।
और कुछ के लिए, मैं सबके लिए नहीं कह रही हूँ, कुछ के लिए हो सकता है कि you know एक ब्रेकअप हो रहा है, एक डिस्टेंस इस Relationship में आ रहा है। ये डिस्टेंस टेम्प्रेरी हो सकता है, ये डिस्टेंस परमानेंट हो सकता है और ये आपके Partner की तरफ से ज़्यादा मुझे दिख रहा है क्योंकि कुछ Aquarius के Partner की लाइफ में मुझे थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस दिख रहा है। वो उनकी फैमिली की तरफ से हो सकता है, वो उनके किसी लव्ड वंस या फ्रेंड्स की तरफ से हो सकता है, या हो सकता है Aquarius कि आपके Partner you know आपके अलावा किसी और से बात कर रहे हैं, किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं और इसीलिए शायद you know आप एक चीटिंग वाली एनर्जीज फील कर रहे हैं। आपको लग रहा है कि भाई जो भी आपके साथ हो रहा है वो कहीं ठीक नहीं हो रहा। और यहाँ पे देखिए अगेन मैं कहूँगी कि आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं क्योंकि शायद आप राइट टाइमिंग का वेट कर रहे हैं। या देखिए हो सकता है कि आपके Partner के आने का या किसी चीज़ का डीपर लेवल पे आपको इंतज़ार रह सकता है। और देखिए by the end of January के लिए यहाँ पे ace of swords and wind का कार्ड मुझे कह रहा है कि you know एक कंफ्यूजन जो शायद किसी लेवल पे जनवरी मंथ में बनी हुई थी वो जनवरी एंड में क्लियर हो सकती है। आप थोड़ा सा चीज़ों को लॉजिकली एनालाइज कर सकते हैं, आप एनालिटिकल हो सकते हैं, आप माइंड से you know सोचते हुए ज़्यादा दिख रहे हैं और कहीं you know आप फ्रंट होके आप चीज़ों को डील कर सकते हैं। किसी लेवल पे एक डिटैचमेंट भी आपकी तरफ से या इस Relationship में आता हुआ दिख रहा है। और विंड कार्ड मुझे कह रहा है कि कुछ चीज़ों को आप नहीं सिंक इन कर पा रहे थे, कुछ चीज़ों को नहीं आप डाइजेस्ट कर पा रहे थे, तो कहीं वो भी by the end of January sink in होती हुई दिख रही हैं। तो देखिए अगर मैं ओवरऑल देखूं तो बहुत ग्रेट एनर्जीज जनवरी मंथ में आप लोगों के लिए नहीं दिख रही हैं Aquarius. कहीं देखिए नटशेल में आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई चीज़ को ठीक करना चाहते हैं, लेकिन एक क्लैरिटी नहीं आ रही है। और यस ये भी हो सकता है Aquarius की you know by the end of January ये क्लैरिटी आ रही है और आप आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि एस ऑफ सोर्ड्स एक नई बिगनिंग की भी बात करता है। तो कोई नया आइडिया आ सकता है, कोई नई you know चीज़ आपके माइंड में आ सकती है जिसके ऊपर आप एक्ट भी कर सकते हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए जनवरी 2021 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवाल का जवाब मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।